झलक आके इन लोगों को दिखाए तो उनके लिए।
IPL 2024 में चेपॉक के मैदान पर chennai superkings का सामना kolkata knight riders से था। मैच के अंतिम पलों में शिवम दुबे बोल्ड हो गए। उस समय चेन्नई को जीत के लिए सिर्फ तीन रन चाहिए थे। वैसे तो महेंद्र सिंह धोनी सात आठ नंबर पर बैटिंग करने आते हैं, फिर भी चेपॉक पर फैंस उम्मीद कर रहे थे कि शायद उन्हें इस सीजन अपने मैदान पर पहली बार धोनी को बैटिंग करते देखने को मौका मिल जाए। महेंद्र सिंह धोनी के बैटिंग आने की उम्मीद में फैंस काफी उत्साहित थे। तभी ravindrajadeja बैटिंग किट में तैयार होकर ड्रेसिंग रूम से बाहर निकले। ऐसा लगा रहा था कि वह बैटिंग के लिए ही जा रहे हैं। इसी बीच दर्शकों की आवाज थोड़ी कम हुई, लेकिन तभी थोड़ा आगे जाने के बाद जडेजा ने यू टर्न लिया और ड्रेसिंग रूम में वापस चले गए। सीएसके के डगआउट में बैठे सपोर्ट स्टाफ की भी यह देखकर हंसी नहीं रुक रही थी।